बोले सो नहल मैं बेंती कर दाएं सिदार हर्मीज सिंग कालका जी नू ओ दिल्ली सिख गुर्द्वारा मेंजमेंट कमेटी वो लो दिल्ली दियां संक्तावलो, देश पर दियां संक्तावलो देश देपरदान मन्तरी जीनू एक शौल ते सुरुपाओ देकर ओमन दास्न लाद करने मैं बेंती कर दाएं सार फाई हर्मीज सिंग खालसा जीनू किरपा करके ओवी नाल मचते आउन दी करपालता करना रेक सिरी साथ पेंट करन दी करपालता करना मैं बेंती करदाएं पंजाब सरकार वो लो सुदार हरजोल सिंग जी बैंद साब सिरी दरबार साब दा एक मोमेंटम ते नाल एक शौड़ाएं माने क्रिशन रेडी जी नूँ ओ किरपया करके मंचते होंदी किरपालता करन और मैं बिंती करता हूँ मिनिस्टर आफ स्टेर फॉर टेली कम्मुनिकेशन दिव सिंद चुहान जी से वो एक कोईन को रिलीस करने के लिए मंच पर आएंगे अस्तार अरदीप सिंग जी पूरी साहब जैदार साहब ना लो जो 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 जैदार साहब ना लो जो नो फटार एक पासे तुसी ओज़ी एक पासे ओज़ी हेड़ गरंथी गुर्द्वारा सीजगाई साहब एक स्टेंपनों रिलीस करने के परदान मंत्री जी एक यादगारी टिकट बोले सो नहू गुरुतेक बहदूर साहब के चार्सोवे प्रकाश प्रवको समर्पित इस भव्य आयोजन में मैं आप सभी का रदय से स्वागत करता हूँ अभी शबत किर्दन सुनकर जो शांती मिली वो शब्दों में अभिव्यक्त करना मुश्किल है आज मुझे गुरु को समर्पित समारक डाक्टिकीट और सिक्के के विमोचन का भी सोभागी मिला है मैं इसे हमारे गुरुओं की विशेश कुरुपा मानता हूँ इसके पहले दोहजार उन्नीस में हमें गुरु नानक देव जी का पांसो पचासवा प्रकाशपर्व और दोहजार सत्रा में गुरु गोविन सीन्जी का तिनसो पचासवा प्रकाशपर्व मनाने का भी सवभागी मिला था मुझे खुशी है कि आज हमारा देश पूरी निष्टा के साथ हमारे गुरुओं के आदर्शों पर आगे बढ़ रहा है मैं इस पुन्य अवसर पर सभी दस गुरुओं के चरणों में आदर पुर्वक नमन करता हूँ आप सभी को सभी देश वास्यों को और पुरी दुनिया में गुरुवानी में आस्ता रखने वाले सभी लोगों को मैं प्रकाश पर्व की हारदिक बढ़ाई देता हूँ साथियों ये लाल खिला कितने ही एहम कालखंडों का साक्षी रहा है इस किले ने गुरु तेग बहदुर साथ की शहादत को भी देखा है और देश के लिए मर मिटने वाले लोगों के हौशले को भी पर्खा है आजहादी के बाद के 75 वर्षों में भारत के कितने ही सपनों की गुंच यहां से प्रतिद्वनीद हुई है इसलिए आजहादी के अमरित महुत्सव के दौरान लाल किले पर हो रहा है ये आयोजन बहुत विशेश हो गया है साथियों हमाज जहाँ है अपने लाखों करोडों स्वाधिनता सेनानियों के त्याग और बलिदान के कारण है आजाद हिंदुस्तान अपने फैसले खुद करने वाला हिंदुस्तान लोकतांत्रिक हिंदुस्तान दुनिया में परोपकार का संदेश पहचाने वाला हिंदुस्तान ऐसे हिंदुस्तान के सपने को पूरा होते देखने के लिए कोटी कोटी लोगों ने खुद को खपा दिया इभारत भूमी सिर्फ एक देश ही नहीं है बलकि हमारी महान विरासत है महान परंपरा है गुरुओं ने सेंकड़ों हजारों सालों की तपस्या से सीचा है उसके विचारों से समरिद्ध किया है इसी परंपरा के सम्मान के लिए उसकी पहचान की रच्छा के लिए दसों गुरुओं ने अपना जीवन समर्पित कर दिया था इसलिए साथियों सेंकड़ों काल की गुलामी से मुक्ति को भारत की आज़ादी को भारत की आध्यात्मिक और सांसकुर्थिक यात्रा से अलग करके नहीं देखा जा सकता इसलिए आज़ देश आज़ादी के अमृत महोच्षव को और गुरुतेक बहदूर्थ साथ के चार सो में प्रकास परव को एक साथ मना रहा है एक जैसे संकल्पों के साथ मना रहा है साथियों हमारे गुरुओं ने हमेशा ज्यान और अध्यात्म के साथ ही समाज और संस्कृती की जिम्मेदारी उठाई उन्होंने शक्ति को सिवा का माध्यम बनाया जब गुरु तेक बाहदुर साथ का जन्म हुआ था तो गुरु पिता ने कहा था दिन रक्ष संकट हरन दिन रक्ष संकट हरन यानि ये बालक एक महान आत्मा है ये दिन दुख्यों की रक्षा करने वाला संकट को हरने वाला है इसलिए स्री हर्गोविन साब ने उनका नाम त्याग मल रखा यही त्याग भारत को अपनी पहचान बचाने के लिए एक बड़ी उमीद गुरु तेक बाहदुर साब के रुप में दिखी थी आउरंग जेब की आतताई सोच के सामने उस समय गुरुतेक बहदुर जी हिंददी चादर मनकर एक चचान मनकर खड़े हो गए थे इत्याद गवा है के वर्तमान समय गवा है और यह लाल कीला भी गवा है के आउरंग जेब और उसके जैसे अत्याचारियों ने बले ही अनेकों सीरों को धर से अलग करा लेकिन हमारी आस्ता को वो हमें हमसे अलग नहीं कर सका गुर्तेक बहादूर जी के परिदान ने भारत की अनेकों पीडियों को अपनी संस्कृती की मर्यादा की रक्षा के लिए उसके मान सम्मान के लिए जीने और मर मिट जाने की प्रेरणा दिया है बड़ी-बड़ी सत्ताएं मिट गई बड़े-बड़े तुफान चांद हो गए लेकिन भारत आज भी अमर खड़ा है भारत आगे बढ़ रहा है आज एक बार फिर दुनिया भारत की तरफ देख रही है मानवता के मार्क पर पस प्रदेशन की उमीद कर रही है गुरुतेक बहदुर जी का आशिरवात हम नए भारत के अभा मंडल में हर और मैसूस कर सकते हैं भाई और बैनों हमारे यहां हर कालखंड में जब जब नई चुनवतिया खड़ी होती है तो कोई न कोई महानात्मा इस पुरातन देश को नए रास्ते दिखा कर दिशा देती है बारत का हर छेतर हर कोना हमारे गुरुआं के प्रभाव और ज्ञान से रोशन रहा है गुरु नानक देव जी ने पूरे देश को एक सुत्र में पिरोया गुरु तेक बहदूर जी के निवाई हर तरफ हुए पटना में पटना साहिब और दिलनी में रकाम गजज साहिब हमें हर जगह गुरुआं के जान और आसिदवात के रुपे एक भारत के दर्शन होते हैं भाई और भेनों मैं अपनी सरकार का सौभाग्य मानता हूँ कि उसे गुरुआं की सेवा के लिए इतना कुछ करने का अउसर मिल रहा है पिछले वर्ष ही हमारी सरकार ने सहिब जादों के महान बलिदार की स्मृति में 26 दिसम्बर को वीर बाल दिवस मनाने का निरने किया है सिख परंपरा के तिर्थों को जोडने के लिए भी हमारी सरकार निरनतर प्रयास कर रही है जिस करतार पुर सहाब करिडोर की दसकों से प्रतिक्षा की जा रही थी उसका निरमान करके हमारी सरकार ने गुरु सेवा के लिए अपनी प्रतिवद्दता दिखाई है हमारी सरकार ने पट्ला सहाब समीत गुरु गोविन सी जोड़े स्तानों पर रेल सुविदाओं का आदुनिकरन भी किया है हम स्वदेश दर्सन योजना के जरिये पंजाब में आननपुर साहब और अमृत्सर में अमृत्सर साहब समीत सभी प्रमुक्षानों को जोड़कर एक तिर्थ सरकीट भी बना रहे हैं उत्त्राखंड में हेमकुन साहब के लिए रौप्पे बनाने का काम अभी आगे बढ़ रहा है साथ क्यों स्रीगुरु गंज साहिब जी हमारे लिए आत्मकल्यान के प्रसप्रदर्शक के साथ साथ भारत की भीवितता और एक ता का जीवन्त स्वरूप भी है इसलिए जब अफगानिस्तान में संकट पैदा होता है हमारे प्रभीत्र गुरु गंज साहब के स्वरूपों को लाने का प्रस्ण कड़ा होता है तो भारत सरकार पूरी ताकट लगा देती है हम न केवल गुरुगन साब के सुरुप को पूरे सम्मान के साथ सिष्प पर रख कर लाते हैं बल्कि संकट में फसे अपने सिख भाईयों को भी बचाते हैं नागरिक्ता सौंसोधन कानून ने पडोसी देशों से आये सीख और अर्पसंगे परिवारों को देश की नागरिक्ता मिलने का रास्ता साप किया है ये सब इसलिए संबव हुआ है क्योंकि हमारे गुरुओं ने हमें मानवता को सर्वोपरी रखने की सीख दी है प्रेम और सवहार्थ हमारे संस्कारों का हिस्सा है साथियों हमारे गुरू की वाणी है भय काहू को देत नहीं भय काहू को देत नहीं नहीं भय मानत आन कहनानक सुनी रे मना ग्यानी ताही बखानी अर्थात ग्यानी वही है जो न किसी को डराए और न किसी से डरे भारत ने कभी किसी देश या समाद के लिए खत्रा नहीं पैदा किया आध हम पूरे विश्व के कलियान के लिए सोचते हैं एक ही कामना करते हैं हम आत्मा निर्वर भानत की बात करते हैं तो उसमें पूरे विश्व की प्रगती लक्ष का सामने रख करके हम करते हैं भारत विश्व में योग का प्रसार करता है तो पूरे विश्व के स्वास्त और शान्ती की कामना से करता है कल ही मैं गुजरात से लोटा हूँ बहाँ विश्व स्वास्त संगधन के पारंपारी चिकित्सा के ग्लोबल सेंटर का उद्गाटन हुआ है अब भारत लोगों के स्वास्त को सुधारने में एहम भूमी का निभाएगा साथियों आज का भारत वेश्विक द्वंदों के बीज में पुरी स्थिर्ता के साथ शांती के लिए प्रयास करता है काम करता है और भारत अपनी देश की रख्षा सुरख्षा के लिए भी आज उतनी ही द्रड़ता से अटल है हमारे सामने गुरुआ की दी गई हुई महान सिख परंपरा है पुरानी सोच पुरानी रूडियों को किनारे हटा कर गुरुआने नई विचार सामने रखे